प्रजामंडल के बारे में हमने बात कर ली थी और जनजातीय आंदोलन के बारे में हमने बात कर ली थी। तो देखिए अब हम बात करते हैं प्रजामंडल और जनजातीय आंदोलन से रिलेटेड कुछ आपके क्वेश्चन आंसर की। तो देखिए आज का पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है, भरतपुर राज्य के, भरतपुर राज्य की बात हो रही है, भरतपुर राज्य के स्वतंत्रता आंदोलन में निम्न से कौन एक नेता थे, यानी भरतपुर राज्य प्रजामंडल से कौन से नेता संबंधित हैं वो आपको बताना है। भरतपुर राज्य प्रजामंडल से टीकाराम पालीवाल, मंगल सिंह शर्मा, किशनलाल जोशी या शोभाराम। देखिए भरतपुर प्रजामंडल की बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़तीस में इसकी स्थापना हुई थी। और किसके द्वारा की गई थी? तो किशनलाल जोशी इसका आंसर होगा, किशनलाल जोशी के द्वारा। उसके बाद में उन्नीस सौ उनचालीस में इस भरतपुर प्रजामंडल को भरतपुर राज्य प्रजा परिषद बना दिया गया, भरतपुर राज्य प्रजा परिषद, ठीक है। तो किशनलाल जोशी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में, किसकी अध्यक्षता में? जवाहरलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद का कौन सा अधिवेशन, सातवां अधिवेशन, ये कहाँ पर आयोजित हुआ था, ये आपको बताना है। जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद का सातवां अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? देखिए अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद की बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ सत्ताईस में इसकी स्थापना हुई थी। और किसकी अध्यक्षता में? तो बहादुर रामचंद्र राव की अध्यक्षता में इसकी स्थापना हुई थी। और कहाँ पर हुई थी? तो बम्बई में इसकी स्थापना हुई थी। लेकिन आपको स्थापना न पूछ कर ये पूछा है कि इसका जो सातवां अधिवेशन हुआ था वो पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कहाँ पर हुआ था? तो ये आपका राजस्थान की झीलों की नगरी उदयपुर में हुआ था। उदयपुर इसका करेक्ट आंसर होगा। ये सारे प्रश्न हैं वो आपके राजस्थान के सीईटी ग्रेजुएशन लेवल के जो एग्जाम हुई थी पिछली बार उसमें ये पूछे हुए हैं। किसके नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में शेखावाटी किसान आंदोलन में, कहाँ पर शेखावाटी किसान आंदोलन में दस हजार से अधिक जाट महिलाओं ने भाग लिया था। किसके नेतृत्व में भाग लिया था वो आपको बताना है। ये भी सीईटी ग्रेजुएशन लेवल में पिछली बार ये प्रश्न आ चुका है। देखिए शेखावाटी किसान आंदोलन की बात करें तो दस हजार महिलाओं का इसमें जो प्रमुख वक्ता थी, जिसने महिलाओं में जोश बनने का, उत्साहित करने का कार्य किया था, वो कौन थी? आपकी उत्तमा देवी थी। तो ये भी पूछा जा सकता है आपको, इसमें मुख्य वक्ता का कार्य किसने किया था? तो उत्तमा देवी ने किया था। और ये देशराज ठाकुर की पत्नी थी, देशराज ठाकुर। ये भी आप ध्यान रख सकते हैं, एग्जाम में पूछा जा सकता है। देशराज ठाकुर की ये पत्नी थी उत्तमा देवी, जिन्होंने महिलाओं को प्रोत्साहित करने का कार्य किया था। लेकिन दस हजार महिलाओं ने किसके नेतृत्व में भाग लिया था? तो किशोरी देवी के नेतृत्व में भाग लिया था। किशोरी देवी इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला प्रश्न देखिए, मेवाड़ की पुकार, मेवाड़ की पुकार नाम का एक इक्कीस सूत्रीय मांग पत्र है, इसका संबंध किससे है ये आपको बताना है। मैंने आपको बताया था एक तो तैंतीस सूत्रीय मांग पत्र।
और एक इक्कीस सूत्री मांग पत्र। तो तैतीस सूत्री मांग पत्र का तो संबंध किससे है? गोविंद गिरी से है, गोविंद गिरी से है। लेकिन इक्कीस सूत्री मांग पत्र का संबंध किससे है आपका? मोतीलाल तेजावत से है, मोतीलाल तेजावत से। इक्कीस सूत्री मांग पत्र का संबंध किससे है? मोतीलाल तेजावत से है। और मोतीलाल तेजावत ने ही आपका कौन से आंदोलन का नेतृत्व किया था? एक ही आंदोलन का नेतृत्व किया था। भीलों को एकजुट करने का कार्य किसने किया था? मोतीलाल तेजावत ने किया था। इसलिए मोतीलाल तेजावत को आदिवासियों का मसीहा भी कहा जाता है। और एक ही आंदोलन का इन्होंने सूत्रपात कहाँ से किया था? तो मातृकुंडिया नाम का स्थान है, मातृकुंडिया, वहां से वैशाख पूर्णिमा के दिन इन्होंने इस आंदोलन का उद्घाटन किया था। और इस मातृकुंडिया को राजस्थान का हरिद्वार भी कहते हैं। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। मोतीलाल तेजावत इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, सन 1907 में चूरू में स्वामी गोपालदास ने कौन सी सभा की स्थापना की थी? 1907 की बात हो रही है चूरू में। चूरू जो है वो मैं आपको बताता हूँ कि बीकानेर जो प्रजामंडल है उसी के अंतर्गत आता था। आपको बताना है स्वामी गोपालदास ने चूरू में 1907 में कौन सी सभा की स्थापना की थी? तो सर्वहितकारिणी सभा की स्थापना की थी। सर्वहितकारिणी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? स्वामी गोपालदास के द्वारा की गई थी। और अगर गोपालदास का नाम आपको ऑप्शन में न मिले तो वहां पर आपको पंडित कन्हैयालाल करना है, ठीक है। और चूरू में ही इस सर्वहितकारिणी सभा की स्थापना की थी और इसी को ही चूरू की कांग्रेस कहा जाता है, चूरू की कांग्रेस। अगर पूछ लिया जाए कि चूरू की कांग्रेस कौन सी संस्था को कहा जाता है, तो इसी सर्वहितकारिणी सभा को कहा जाता है। और इसका मुख्य रूप से कार्य क्या था? जो सामाजिक सुधार है, सामाजिक सुधार यानी कि समाज सुधार के कार्य करना इसका मुख्य रूप से कार्य था। और इस सामाजिक सुधार के दौरान ही इन्होंने जो कन्याएं हैं उनकी शिक्षा के लिए पुत्री पाठशाला या कन्या पाठशाला की स्थापना की थी। पुत्री पाठशाला या कन्या पाठशाला की स्थापना की थी। और निम्न वर्ग की जो बालिकाएं हैं उनके लिए आपकी कौन सी कबीर पाठशाला की स्थापना की थी, कबीर पाठशाला की स्थापना की गई थी। तो इस सर्वहितकारिणी सभा की स्थापना किसने की थी? गोपाल दास के द्वारा और पंडित कन्हैयालाल के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। फिर अगला प्रश्न देखिए, जमनालाल बजाज ने स्थापना की थी। ये भी सीईटी ग्रेजुएशन लेवल में प्रश्न आ चुका है। जमनालाल बजाज ने किसकी स्थापना की थी वो आपको बताना है। अब देखिए जयपुर, मेवाड़, सीकर, मारवाड़। तो सीकर और मारवाड़ तो इसमें से नहीं होगा, बचा मेवाड़। तो मेवाड़ की भी आपको पता है उन्नीस सौ अड़तीस में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन जमनालाल बजाज से इसका संबंध नहीं है। तो फिर जयपुर, अब आप कहोगे जयपुर की स्थापना तो उन्नीस सौ इकतीस के अंतर्गत कपूर चंद्र पाटनी ने की थी, कपूर चंद्र पाटनी। लेकिन कपूर चंद्र पाटनी ने इसकी स्थापना तो की थी, लेकिन 1936 में इसका पुनर्गठन किसने किया था? जमनालाल बजाज ने किया था। लेकिन आपको कपूर चंद्र पाटनी ऑप्शन में नहीं दे रखा है, क्योंकि एग्जाम में तो आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, उन ऑप्शन के आधार पर आंसर करना है। लेकिन आपको यहाँ पर कपूर चंद्र पाटनी का कहीं नामो निशान नहीं दे रखा है, इसका मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा? जमनालाल बजाज। और कौन से प्रजामंडल का? जयपुर प्रजामंडल का, ठीक है।
तो आपने जो याद किया है और उसको एग्जाम में किस तरीके से आपको इम्प्लीमेंट करना है, ये तरीका भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको कपूर चंद्र पाटनी ऑप्शन में दे नहीं रखा है। इसका मतलब यहाँ पर जमनालाल बजाज ने जयपुर प्रजामंडल की स्थापना की थी। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यानी कि एक आपको इसमें गलत दे रखा है और वो गलत कौन सा है वो आपको बताना है। देखिए, विजय सिंह पथिक को कौन सी जेल में रखा गया था? टोडगढ़ जेल में रखा गया था, अजमेर में, बिल्कुल सही दे रखा है। अर्जुन लाल सेठी को बेलूर जेल में रखा गया था, ये भी सही दे रखा है। केसरी सिंह बारहठ को हजारीबाग जेल में रखा गया था, ये भी सही दे रखा है। लेकिन जोरावर सिंह बारहठ को बरेली जेल में, यह गलत है। जोरावर सिंह बारहठ तो जेल गए नहीं थे भैया, जेल नहीं गए थे, नहीं गए थे, इसीलिए तो इनको राजस्थान का चंद्रशेखर आज़ाद कहा जाता है। राजस्थान का चंद्रशेखर, राजस्थान का चंद्रशेखर आज़ाद इसे कहा जाता है, जोरावर सिंह बारहठ को कहा जाता है, क्योंकि चंद्रशेखर आज़ाद ने अपनी बंदूक में लास्ट में एक ही गोली थी और वो अंग्रेजों के जीवन जीते जीते वो हाथ नहीं है और लास्ट में एक गोली बची थी, उसको भी अपनी कनपट्टी में खोपड़ी में दाग दी। उसी तरीके से जोरावर सिंह बारहठ है, ये भी अपने जीते जी कभी भी अंग्रेजों के हाथ में नहीं आए थे, इसलिए इनको राजस्थान का चंद्रशेखर आज़ाद कहा जाता है। देखिए, जोरावर सिंह बारहठ का संबंध है वो 1912 में लॉर्ड हार्डिंग बम कांड से इसका संबंध है। लॉर्ड हार्डिंग बम कांड से इनका संबंध है जोरावर सिंह बारहठ का। और बाद में ये अंग्रेजों के हाथ तो आए नहीं, 1912 में इन्होंने कांड किया था और लास्ट में उन्नीस सौ उनचालीस में जाकर इनकी मृत्यु हुई थी। इनकी मृत्यु कब हुई थी? उन्नीस सौ उनचालीस में। ये इस लॉर्ड हार्डिंग बम कांड के बाद में ये अंडरग्राउंड हो गए थे, भूमिगत हो गए और जीते जी अंग्रेजों के हाथ में आए नहीं और उन्नीस सौ उनचालीस में जाकर इनकी मृत्यु हो गई। तो ये किसी भी जेल में नहीं गए थे, कहने का मतलब है, तो ये यहाँ पर असुमेलित हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, 1938 में जयपुर प्रजामंडल का प्रथम वार्षिक अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया? जयपुर प्रजामंडल का। देखिए, जयपुर प्रजामंडल की मैंने आपको बताया था 1931 में इसकी स्थापना हुई थी कपूर चंद्र पाटनी के द्वारा। फिर 1936 में इसका पुनर्गठन हुआ था जमनालाल बजाज की अध्यक्षता में, और फिर 1938 में इसका प्रथम वार्षिक अधिवेशन हुआ है। वो डेटा आपको पूछिए, 1938 में जयपुर प्रजामंडल का प्रथम वार्षिक अधिवेशन हुआ था, वो किसकी अध्यक्षता में हुआ है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जमनालाल बजाज क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपका कनिष्ठ अभियंता के एग्जाम में पूछा गया था। फिर देखिए, राजपूताना मध्य भारत सभा का प्रथम अधिवेशन, राजपूताना मध्य भारत सभा का प्रथम अधिवेशन 1919 में कहाँ पर हुआ था? राजपूताना मध्य भारत सभा का, देखिए यहाँ पर ये प्रथम अधिवेशन दे रखा है और 1919 डेट दे रखी है। हालांकि आपको एग्जाम में ये पूछा गया था, लेकिन उन्नीस सौ उन्नीस न होकर यहाँ पर आप 1918 कर लो, ठीक है, तब आपका ज़्यादा सही होगा। क्योंकि मैंने आपको बताया था राजपूताना मध्य भारत सभा के चार अधिवेशन हुए थे, चार अधिवेशन हुए थे। पहला कहाँ पर हुआ था? पहला कहाँ पर हुआ था ये तो आपको बताना है, ठीक है। दूसरा अपन बात कर लेते हैं, दूसरा अमृतसर, तीसरा अजमेर, और चौथा कहाँ पर होगा ये आपको बताना है। ठीक है, चौथा आपको बताना है कहाँ पर हुआ। पहला मैं बता देता हूँ, दिल्ली में हुआ था। ठीक है, पहला कहाँ पर हुआ था? दिल्ली में हुआ था। दूसरा अमृतसर में हुआ था, तीसरा अजमेर में हुआ था और चौथा कहाँ पर हुआ था ये आपको बताना है। ठीक है, पहला कब हुआ था? उन्नीस सौ अठारह में हुआ था, दूसरा उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, फिर बीस में और चौथा भी बीस में। तो फटाफट कमेंट करके बता दो राजपूताना मध्य भारत सभा का चौथा अधिवेशन कहाँ पर हुआ था। फिर देखिए अगला प्रश्न, उन्नीस सौ पच्चीस में अखिल भारतीय जाट महासभा का अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? उन्नीस सौ पच्चीस में अखिल भारतीय जाट महासभा का अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? उन्नीस सौ पच्चीस में कहाँ पर हुआ था? पुष्कर अजमेर में अखिल भारतीय जाट महासभा का अधिवेशन है वो उन्नीस सौ पच्चीस के अंतर्गत पुष्कर अजमेर में हुआ था। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? भरतपुर के महाराजा थे कृष्ण सिंह। भरतपुर के महाराजा कृष्ण सिंह के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी। मारवाड़ हितकारिणी सभा, मारवाड़ हितकारिणी सभा का गठन किसके द्वारा किया गया था? जयनारायण व्यास, माणिक्यलाल वर्मा, भूप सिंह या सूरजमल। मारवाड़ हितकारिणी सभा का गठन किसने किया था? देखिए मारवाड़ हितकारिणी सभा से पहले ये मरुधर हितकारिणी सभा के नाम से जानी जाती थी। मरुधर हितकारिणी, मरुधर हितकारिणी सभा। और मरुधर हितकारिणी सभा की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अठारह में और किसने की थी? चांदमल सुराणा ने। चांदमल सुराणा। उन्नीस सौ अठारह में मरुधर हितकारिणी सभा की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अठारह में चांदमल सुराणा के द्वारा। उसके बाद में उन्नीस सौ तेईस में, उन्नीस सौ तेईस में इसी मरुधर हितकारिणी सभा का नाम बदल करके मारवाड़ हितकारिणी सभा कर दिया गया। किसकी अध्यक्षता के? जयनारायण व्यास की अध्यक्षता में। ठीक है, तो यहाँ पर जयनारायण व्यास क्या हो जाएगा? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जयनारायण व्यास ने मारवाड़ हितकारिणी सभा का गठन किया था, जो कि पहले मरुधर हितकारिणी सभा के नाम से जानी जाती थी। और उन्नीस सौ बीस में ही, उन्नीस सौ बीस में ही जयनारायण व्यास ने मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना भी की थी। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और जयनारायण व्यास ने पोपाबाई की पोल और मारवाड़ का वर्तमान शासन या मारवाड़ की वर्तमान व्यवस्था नाम से पुस्तकें भी जारी की थी जयनारायण व्यास ने। देखिए राजस्थान में मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा हुई थी? ये प्रश्न में काफ़ी स्टूडेंट है वो कन्फ्यूजन रहते हैं और ये प्रश्न एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। आप देख सकते हैं कनिष्ठ अनुदेशक में, आरपीएससी कॉलेज लेक्चरर में, कनिष्ठ अभियंता में और ये प्रयोगशाला सहायक में और भी बहुत से एग्जाम में ये प्रश्न मेवाड़ प्रजामंडल वाला पूछा ही जाता है। इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी ये आपको बताना है। देखिए मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना हुई कब थी? उन्नीस सौ अड़तीस में। पर्टिकुलर डेट पूछे तो चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ अड़तीस को मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। किसने की थी? तो माणिक्य लाल वर्मा ने इसकी स्थापना की थी। अगर ये पूछा जाए कि इसके अध्यक्ष कौन थे तो बलवंत सिंह मेहता थे, लेकिन इसके प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे तो माणिक्य लाल वर्मा थे। ठीक है, तो ये बातें मैं आपको पहले बता चुका हूँ जब अपन ने बात की थी मेवाड़ प्रजामंडल की। अगला देखिए, मोतीलाल तेजावत सर्वाधिक योग्य नेता माने जाते हैं। किसके लिए माने जाते हैं? किसान आंदोलन के लिए, भील आंदोलन के लिए, मजदूर आंदोलन के लिए, छात्र आंदोलन के लिए।
ये संगणक भर्ती परीक्षा में आ चुका है ये प्रश्न। मोतीलाल तेजावत सर्वाधिक योग्य नेता माने जाते हैं, कौन से आंदोलन के लिए माने जाते हैं? देखिए मोतीलाल तेजावत की बात करें तो मोतीलाल तेजावत को और किस नाम से जाना जाता है? तो मोतीलाल तेजावत को और कौन से नाम से जानते हैं? आदिवासियों का मसीहा कहते हैं। आदिवासियों का मसीहा किसे कहा जाता है? मोतीलाल तेजावत को कहा जाता है। जबकि भीलों का मसीहा किसे कहा जाता है? गोविंद गिरी को कहा जाता है। मोतीलाल तेजावत ने आपको पता है कौन सा आंदोलन का नेतृत्व किया था? एक ही आंदोलन का नेतृत्व किया था। तो एक ही आंदोलन वो किससे संबंधित है? भीलों से संबंधित है। इसका मतलब ये भील आंदोलन से संबंधित है, ठीक है, भील आंदोलन से संबंधित है मोतीलाल तेजावत, और इन्होंने वनवासी संघ की स्थापना भी की थी। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से प्रजामंडलों का मुख्य उद्देश्य क्या था? देखिए प्रजामंडल का शाब्दिक अर्थ मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था। प्रजामंडल यानी प्रजा के द्वारा किया गया आंदोलन, और प्रजामंडल आंदोलन में क्यों आंदोलन हुआ था, कारण क्या था? तो मैंने आपको बताया था कि प्रशासन में जन सामान्य की भागीदारी सुनिश्चित करना, यानी कि उत्तरदायी शासन की स्थापना करना, यानी नागरिकों के जो अधिकार है उनके लिए सरकार में अपना उत्तरदायित्व रखना। तो यही बात थी, नागरिकों के अधिकारों के लिए वहां पर संघर्ष हो रहा था। ना तो शासकों की सत्ता समाप्त करने की कोई बात थी, ब्रिटिश राज का अंत करने की कोई बात नहीं थी, सामाजिक कुरीतियों भी नहीं थी, नागरिकों के जो अधिकार हैं उनके लिए संघर्ष करने की बात थी, इसलिए प्रजामंडल आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था। तो ये आपका ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। फिर देखिए, किसानों को, कृषकों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक के लिए विजय सिंह पथिक ने किस संस्था की स्थापना की थी? नागरिकों को उसके अधिकारों के प्रति जागरूक करने के लिए विजय सिंह पथिक ने कौन सी संस्था की स्थापना की थी? संप सभा की, ये संप है, संप सभा, मारवाड़ हितकारिणी सभा, मारवाड़ सेवा संघ या सेवा समिति। तो देखिए राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की थी। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कब की थी? उन्नीस सौ उन्नीस में। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में किसके द्वारा की गई थी? विजय सिंह पथिक के द्वारा की गई थी। और कहाँ पर की थी? अजमेर में। अजमेर में इसकी स्थापना की थी। और इसमें मुख्य रूप से सहयोग किसका दिया गया था? तो अर्जुन लाल सेठी ने इसमें सहयोग दिया था, रामनारायण चौधरी ने सहयोग दिया था और केसरी सिंह बारहठ के प्रयासों से ही इसकी स्थापना की गई थी। और इस राजस्थान सेवा संघ की स्थापना का उद्देश्य क्या था? आम आदमी की जो समस्याएं हैं उसको सुनना, बेगार प्रथा के ऊपर प्रतिबंध लगाना, बेगार प्रथा जो कि बिना मेहनताना दिए काम करवाना, यानी कि बिना वेतन दिए काम करवाना, जो बेगार प्रथा थी उसके ऊपर प्रतिबंध लगाना, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना और खाद्य वस्तुओं से बनी हुई चीज़ें हैं, खाद्य वस्तुओं को बढ़ावा देना। तो ये इस राजस्थान सेवा संघ के मुख्य उद्देश्य थे। तो उन्नीस सौ उन्नीस में इसकी स्थापना अजमेर में किसके द्वारा की गई थी? विजय सिंह पथिक के द्वारा की गई थी। तो ऑप्शन बी इसका आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से डूंगरपुर राज्य प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? डूंगरपुर राज्य प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, ये आपको बताना है। देखिए डूंगरपुर राज्य प्रजामंडल की स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ चौवालीस में इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवालीस में। मैंने आपको बताया था जब भी डूंगरपुर के नाम आए तो आपको भोडू याद रखना है, भोडू यानी डूंगरपुर और भोगीलाल पांड्या। तो भोगीलाल पांड्या क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
भोगीलाल पांड्या ने ही उन्नीस में इसे डूंगरपुर राज्य प्रजामंडल की स्थापना की थी और इसके प्रथम अधिवेशन, इसका प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? उन्नीस सौ छियालीस में। तो इसकी अध्यक्षता भी किसके द्वारा की गई थी? भोगीलाल पांड्या के द्वारा ही की गई थी। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। अगला है संप सभा की स्थापना किसने की थी? संप सभा की स्थापना हुई कब थी? अठारह सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी, उन्नीस सौ तीन में इसकी बैठक हुई थी। ठीक है, और इसका प्रथम अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ तेरह में। तो संप सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? माणिक्यलाल वर्मा, बलवंत सिंह मेहता, जयनारायण व्यास या गोविंद गिरी। काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। देखिए संप सभा की स्थापना किसने की थी यह तो आपको बताना है। इसका उद्देश्य मैं आपको बता देता हूँ। संप सभा की स्थापना के पीछे उद्देश्य क्या था? जो भी आदिवासी हैं, आदिवासियों में जो भी कुरीतियाँ व्याप्त है उन कुरीतियों को दूर करना और आदिवासी समाज में जो सामाजिक और जो राजनीतिक चेतना है उसको जागृत करना और जो भील समुदाय है मुख्य रूप से आपका आदिवासियों में उनको संगठित करना, ये इस संप सभा का उद्देश्य था। तो इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? गोविंद गिरी के द्वारा की गई थी, जिनको भीलों का मसीहा कहा जाता है। ठीक है, संप सभा। फिर देखिए अगला प्रश्न है, कौन प्रजामंडल से संबंधित नहीं रहे हैं? यानी कि इन चार में से एक व्यक्ति हैं जो कि प्रजामंडल से उनका कहीं दूर दूर तक लेना देना नहीं है। जमनालाल बजाज, तो ये तो बिल्कुल प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित रहे हैं। गोकुल भाई भट्ट भी हैं, जयनारायण व्यास भी हैं, लेकिन गोविंद गिरी, गोविंद गुरु का संबंध है वो प्रजामंडल आंदोलन से नहीं है, ये आपका जनजातीय आंदोलन से इनका संबंध है। जनजातीय आंदोलन से इनका संबंध है गोविंद गुरु का। ठीक है, तो ऑप्शन फोर्थ क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। वैसे गोविंद गुरु का जो जन्म है वो अठारह सौ अट्ठावन में डूंगरपुर में हुआ था। बांसिया परिवार से इनका संबंध है और भीलों को संगठित करना, भीलों को अंतर्गत जनजागृति लाने का कार्य इन्होंने किया था। अठारह सौ तिरासी में इन्होंने संत सभा की स्थापना की थी, जबकि उन्नीस सौ ग्यारह में इन्होंने भगत पंथ की स्थापना की थी। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, उन्नीस सौ ग्यारह में इन्होंने भगत पंथ की स्थापना की थी। अगला प्रश्न देखिए, मेवाड़ में अठारह सौ इक्यासी में जो भील विद्रोह हुआ था वो कहाँ से शुरू हुआ था? काफी बढ़िया प्रश्न है ये। वनपाल भर्ती परीक्षा दो हज़ार बीस में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। अठारह सौ इक्यासी में भील विद्रोह है मेवाड़ में कहाँ से शुरू हुआ था? देखिए उस समय, तत्कालीन समय में क्या था कि जो मेवाड़ सरकार है उसके द्वारा जनगणना करने का कार्य करवाया गया था। तो वहाँ पर मेवाड़ के अंतर्गत जो भील समुदाय है उनको ये लगा, या फिर ये एक तरीके की अफवाह फैला दी गई थी भील समुदाय के अंतर्गत कि आपकी जनगणना का कार्य इसलिए करवाया जा रहा है, बाद में आपकी जो अंग्रेज सरकार है वो आपको ढूंढ ढूंढ के खत्म करेगी, यानी कि आपका पूरी तरीके से सफाया करने वाली है। तो ये अफवाह उस समय फैला दी गई थी और उसी लिए बाद में भीलों ने उस समय विद्रोह किया था मेवाड़ में अठारह सौ इक्यासी में। तो वो कहाँ से किया था? तो वो बारापाल से किया था। ये आपको ध्यान में रखना है, एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो हो सकता है कि आगे फिर से रिपीट हो जाए। अगला प्रश्न देखिए, हाड़ौती प्रजामंडल, हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ये क्वेश्चन भी काफी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? वैसे हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौंतीस में। मैंने आपको बताया था जब माँ हाबी होती धो देती, तो इकतीस इकतीस चौंतीस चौंतीस, तो चौंतीस के अंतर्गत आता है आपका हाड़ौती प्रजामंडल। इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए यहाँ पर आपको नैनूराम शर्मा ऑप्शन में दे रखा है और अभिन्न हरि दोनों आपको ऑप्शन में दे रखा है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा अपने दिमाग से काम में लेना है। मैंने आपको बताया था दोनों ऑप्शन में आए तो आपको प्रायोरिटी किसको देनी है? नैनूराम शर्मा को प्रायोरिटी देनी है। ठीक है, अगर ये ऑप्शन में नहीं होते हैं तो पंडित अभिन्न हरि को आपको दूसरे नंबर पर करना है, क्योंकि 1934 में नैनूराम शर्मा के द्वारा ही हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना की गई थी। बाद में 1941 में नैनूराम शर्मा की हत्या हो जाती है और 1941 के बाद में पंडित अभिन्न हरि के द्वारा इसका नेतृत्व किया जाता है। इसलिए नैनूराम शर्मा क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। और नैनूराम शर्मा ने ही इस हाड़ौती प्रजामंडल के अंतर्गत जो बेगार विरोधी आंदोलन है वो चलाया था। यानी यूँ कहें कि सबसे पहले बेगार प्रथा के विरुद्ध में आंदोलन चलाने का कार्य सबसे पहले किसने किया था, तो नैनूराम शर्मा ने ही किया था। तो ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा, अभिन्न हरि इसका आंसर नहीं होगा। ठीक है, अगर वो ऑप्शन में नहीं होता तब आप अभिन्न हरि कर सकते थे। अगला देखिए, भरतपुर प्रजामंडल, भरतपुर प्रजामंडल कहाँ पर स्थापित किया गया था ये आपको बताना है। देखिए राजस्थान में कुछ प्रजामंडल हैं जिनकी स्थापना राजस्थान से बाहर हुई थी या अपने राज्य से बाहर हुई थी, वो कौन कौन से हैं वो आपको पता होना चाहिए। देखिए भरतपुर है उसकी तो आपको बताना है। सिरोही प्रजामंडल की मैं आपको बता देता हूँ। सिरोही प्रजामंडल की स्थापना कहाँ पर हुई थी, बम्बई में हुई थी। सिरोही प्रजामंडल की स्थापना बम्बई में हुई थी। जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना, जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना जैसलमेर में ना होकर कहाँ पर हुई थी, जोधपुर में हुई थी। ठीक है, बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना, बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना बीकानेर तो छोड़ो राजस्थान में नहीं बल्कि कहाँ पर हुई थी, कलकत्ता में इसकी स्थापना हुई थी। और भरतपुर प्रजामंडल की जो स्थापना है वो आपका भरतपुर में ना होकर कहाँ पर हुई थी, रेवाड़ी में हुई थी। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना रेवाड़ी में हुई थी, सिरोही प्रजामंडल की स्थापना मुंबई में हुई थी, जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना जोधपुर में हुई थी और बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कहाँ पर हुई थी, कलकत्ता में हुई थी। तो ये राजस्थान के प्रजामंडल आंदोलन और जनजातीय आंदोलन से संबंधित कुछ एमसीक्यू थे। अगर आपको और भी एमसीक्यू चाहिए इस टॉपिक से रिलेटेड तो वो आप नीचे कमेंट करके बता देना, वरना हम मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।